लोकप्रिय टीवी शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा में रोशन सिंह सोढ़ी का किरदार निभाने वाले गुरचरण सिंह अचानक लापता हो गए हैं। गुरचरण सिंह के पिता ने उनकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई है। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक वो पिछले पाँच दिनों से लापता हैं। दिल्ली पुलिस ने इस संबंध में जांच शुरू कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक गुरचरण सिंह सोमवार को दिल्ली स्थित अपने घर से मुंबई के लिए निकले थे और तब से लापता हैं। उन्हें मुंबई पहुंचना था, लेकिन वे ना तो वहां पहुंचे और न ही घर लौटे। उनसे फोन पर भी संपर्क नहीं हो पा रहा था। इस वजह से उनके परिवार को चिंता हुई और और उन्होंने पुलिस से संपर्क किया। एएनआई के मुताबिक गुरचरण सिंह के पिता हरगीत सिंह ने पुलिस को बताया, वह मानसिक रूप से स्थिर हैं, हम उन्हें तलाश रहे हैं, फिलहाल वो लापता हैं। दिल्ली पुलिस के एक अधिकारी ने समाचार एजेंसी एएनआई को बताया, हम मामले की जांच कर रहे हैं। पिंकविला के मुताबिक एक्टर अपने पिता का जन्मदिन मनाने के लिए मुंबई से दिल्ली आए थे और इसके बाद वो वापस रवाना हो गए थे। उनकी दोस्त सोनी ने पिंकविला को बताया, उनके माता-पिता चिंतित हैं और उन्होंने दिल्ली पुलिस में शिकायत भी दर्ज कराई है। मैंने मुंबई में भी रिपोर्ट दर्ज कराने की कोशिश की, लेकिन चूंकि वे वापस नहीं आए, इसलिए यहां रिपोर्ट दर्ज नहीं की जा सकती। गुरचरण सिंह के पिता हरगीत सिंह ने इंडिया टुडे को बताया, इस मामले में शिकायत दर्ज कराई गई है। पुलिस ने हमसे दस्तावेज ले लिए हैं और मामले की जांच करने का आश्वासन दिया है। दक्षिण पश्चिम दिल्ली के डीसीपी रोहित मीणा ने समाचार एजेंसी एएनआई को बताया, गुरचरण सिंह के परिवार ने हमारे पास शिकायत दर्ज कराई है कि वह 22 अप्रैल को मुंबई के लिए रवाना हुए थे, तब से वह लापता हैं। उन्होंने कहा, हमने मामला दर्ज कर लिया है और कई बिंदुओं पर जांच कर रहे हैं। हम सीसीटीवी फुटेज की जांच कर रहे हैं। हमें कई महत्वपूर्ण सुराग मिले हैं। हमने आईपीसी की धारा तीन सौ पैंसठ के तहत मामला दर्ज किया है। बुनियादी तकनीकी सबूतों की जांच कर रहे हैं। फुटेज में उन्हें बैकपैक के साथ निकलते देखा गया।